Hello and welcome back दोस्तों, I hope कि आप सब भी बहुत खुश और स्वास्त होंगे दोस्तों कल मैंने एक वीडियो बनाया था जिसमें आपको बताया था कि किस तरह से कुछ free certificate आप लोग find out कर सकते हैं और वह extra curricular activity के उपर थे और उसमें कुछ comment भी आयते हैं उस वीडियो के उपर कि NSQF से related certificate की need है तो NSQF certificate दोस्तों जो है वो कुछ jobs में आजकल बहुत जरूरी हो गया है और उसके उपर मैंने particular dedicated वीडियो बना रखे हैं जिससे आप लोग find out कर सकते हैं कि किस तरह से NSQF certificate आपको मिल सकता है NSQF जहां पर भी मांगा जा रहा है वहां पर यह detail भी mention होती है कि यह कुछ घंटों से कुछ दिनों तक की training होती है जिसके assessment के बाद आपको certificate मिलता है तो आप अगर certificate बनवा लेते हो और फिर apply कर देते हो तो हो सकता है कि वह मानने ना हो आगे जाके आपको problem create हो सकती है बट अगर आप properly एक process के साथ उस certificate को पाते हैं तो फिर आपके लिए फाइदे मन्द हो सकता है जैसे for example हम देखें BSF tradesman में कुप water career post के लिए कुछ NSQF level 1 से लेकर level 4 तक के certificate food production और kitchen में मांगे गए थे तो यहाँ पर mention था कि opt-end हो वो certificate NSDC याने की national skill development corporation से और या फिर अगर NSDC से directly नहीं मिलते तो उससे approved institution से तो आपको लेना है तो यहीं पर आपको directly बता रखा गया है कि कि किस तरह से आप लोग find out कर सकते हैं NSDC के approved institute से certificate को और यहाँ जगे यहाँ पर mention भी है कि NSQF certificate can be used for apply job तो आप अगर NSDC को search करेंगे Google पर यह देखे NSDC आपको मिल जाता है इस link पर आप click करेंगे तो आप देखेंगे कि आप जब website पर पहुंसते हो तो directly partner वाले option पर आप जाओगे और यहाँ पर अगर आप training program पर click करोगे तो यहाँ नीचे आपको find a training center का option मिल जाता है जब आप इस पर click करोगे तो आप इस window पर आ जाओगे और यहाँ पर आप चाहो तो course के according यह अपनी location पर find out कर सकते हो अगर आपकी location पर ना मिले तो फिर आपको कहीं और से उसको find out करना पड़ेगा लेकिन आप इसी तरीके से find out कर सकते हो NSDC के approved NSQF certificate जिससे मान लीजिए आप लोगों की आती है वह मैंने यहाँ पर कुक को mention कर दिया और enter किया search कर दिया तो आप देखोगे कि नीचे की तरफ step जहां पर भी वह certificate मिल रहा है और जिस sector से बिलॉंग करता है tourism and hospitality और उसके phone number email id सा आप कुछ मिल जाता है मैंने blur कर रखा है because किसी की information इस तरह से नहीं लेते हो तो भी आपको information मिल जाती है and then आप click करने के बाद उन website पर पहुंच जाते हो वह mention भी होता है NHDC approved वगेरा तो भी फिर भी आप check कर लीजेगा कि कहीं कोई fraud तो नहीं हो रहा है बट इस तरीके से आप find out कर सकते हो कुछ लोगों ने बोला skill India digital से हम find out कर सकते है तो य कुक से रिलेटेड या शेफ से रिलेटेड आपको हिंदी इंगलिश तमिल तेलगू में यहाँ पर certificate online courses मिल जाते हैं बट आप ध्यान रखिए कि अगर online लग रहा हो तो फिर यह certificate काम आएगा यह course आपको वैसे तो बहुत काम आएगा जब आप सीख लेंगे लेकिन अगर आप सोचते हो कि यह job में आज आएगा काम notification में लिखा हुआ है कि online में चल जाएगा तो फिर आप यहां से भी ले सकते हो तो आपके लिए यह दो website बहुत काम की हैं एक NSDC और दूसरा Skill India Digital Hub आपको यहां से काफी सारे certificates मिल सकते हैं दोस्तों और इन दोनों का ही link मैं आपको offline कीजिए यह पूरा notification में properly दिया होता है तो आप उसको मदे नजर रखते हुए अपना काम आगे की तरफ बढ़ाईए तो I hope कि आपको वीडियो पसंद आया होगा मिलते हैं next वीडियो में और कुछ नई बाते करेंगे education और career से related तब तक के लिए all the best bye bye and take care दोस्तों दोनों लिंक description box में है और whatsapp and telegram channel launch हो चुका है उसको भी follow कर लीजे मिलते हैं next वीडियो में बाई